हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है हमारे चैनल एडीजी के मंत्रा पर। तो आज हम लोग करने वाले क्या 100 प्लस दिसंबर का current affairs 2022 का करने वाला है। ये monthly current affairs है, एकदम टोटल पूरा एक से थर्टी फर्स्ट जो दिसंबर तक, ये 2022 तक पूरा अपडेट है, ठीक है। दिसंबर का फुल मंथ का current affairs है जो इंपॉर्टेंट है, अगले जो एग्जाम आने वाले हैं उसके लिए current affairs ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो 100 प्लस लिए जो कंप्लीटली सिलेक्टेड है and exam point of view के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं आज सेशन में दिसंबर के कौन कौन current affairs लिए गए। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। अगर देख रहे हो तो पहले एक लाइक जरूर कर देना, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्या क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन आज का होगा, Who has become the new Prime Minister of Israel? Israel के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन बने? तो बने बेंजामिन नेतन्याहू। ओके, तो कैपिटल ऑफ इजराइल क्या होगा? तो हो जाएगा जेरूसलेम एंड करेंसी क्या हो जाएगा? न्यू सेकेल। ओके, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए next question, question number two क्या हो जाएगा? Who has been appointed as the new chairman of the National Highways Authority of India? तो कौन बने? तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा संतोष कुमार यादव बन गए newly appointed new chairman of कहाँ के? National Highway Authority of India NHAI। Okay, तो NHAI का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ है? 1988, हेडक्वार्टर होगा न्यू दिल्ली। लास्ट चेयरपर्सन होगा Alka Upadhyay and first chairperson कौन होगा? योगेंद्र नारायण। ओके, चलिए next question three number, World Bank has been upgraded India's GDP growth forecast to which percentage for financial year 2022 to 2023? तो कौन सा हो जाएगा ये? तो ये हो जाएगा 6.9। ओके, तो वर्ल्ड बैंक का पॉइंट्स क्या क्या इंपॉर्टेंट है? तो है एस्टेब्लिशमेंट वर्ल्ड बैंक का जो जुलाई 1944, हेडक्वार्टर हो जाएगा Washington DC USA, member countries 189, MD CFO Anshula Kant and president कौन हो जाएगा? David Malpass. Okay, next question, the 16 edition of the joint military exercise Surya Kiran 2022 was conducted between India and which country? India के साथ कौन से कंट्री हो जाएगा? तो हो जाएगा नेपाल। जो सूर्य किरण होता है वो नेपाल के साथ होता है। ओके, तो कहाँ पे हुआ है? प्लेस हो जाएगा ये साल झांडी जो कहाँ पे? नेपाल में है। फर्स्ट स्टार्ट हुआ है 2011 में एंड 15 लास्ट एडिशन जो हुआ था 2021, तो कहाँ पे हुआ था? तो हुआ था पिथौरागढ़ जो उत्तराखंड में ये हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Who has been appointed as the new chairperson of the National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसको बोला जाता है नबार्ड। तो नबार्ड का कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा के वी साजी जो न्यू चेयरपर्सन बने।
ठीक है, तो नाबार्ड के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या है, एस्टैब्लिशमेंट कब हो जाएगा, तो हो जाएगा twelfth of July 1982। First chairman हो जाएगा वी शिवरामन। लास्ट चेयरमैन कौन हो जाएगा, जो लास्ट में थे कौन थे, गोविंद राजलू चिंताला थे। एंड हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएगा, मुंबई शहर में। एंड ये सिक्स जो फाइव ईयर प्लान में ये इंक्लूड हुआ है। ठीक है, एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ है, जो सिक्स फाइव ईयर प्लान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या हो जाएगा, Which state had got the GI tag for the tandoor rice gram, which is a local variety of pigeon pea? तो कहाँ का हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा तेलंगाना स्टेट का। ओके, तेलंगाना स्टेट का हो जाएगा। Next question, question number seven, the first bilateral air defence exercise Veer Guardian 2023 will be conducted between India and which country in January 2023? तो जनवरी में होने वाला है कौन से कंट्री के साथ, तो होने वाला ये जापान के साथ। कहाँ पे होने वाला है, तो लोकेशन हो जाएगा Japan. Next question, question number eight क्या हो जाएगा, Who has received 30th Eklavya Award 2022? तो किसको मिला ये, तो ये मिला है स्वास्ति सिंह को। स्वास्ति सिंह कौन है, तो है साइक्लिस्ट। ठीक है, साइक्लिस्ट हो जाएगा। एंड पर्पस क्या होगा, एकलव्य अवार्ड का पर्पस क्या होता है, किसके लिए दिया जाता है, तो होगा to encourage young sports sporting talents and establishment का हुआ है 1993 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या हो जाएगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मतलब RBI raise the raise the repo rate by 35 basis point to which percentage. ठीक है, 35 बेसिस पॉइंट बढ़ा के अभी कितने कितने परसेंटेज में, तो हो जाएगा 6.25 percentage. Next question, question number 10, which team has won the twenty twenty second edition of FIFA World Cup Qatar 2022 tournament? तो किसने जीता था, तो सभी को पता होगा, तो अर्जेंटीना ने जीता था। ठीक है, अर्जेंटीना का ये कौन सा नंबर कप है, तो ये हो जाएगा थर्ड टाइटल। ठीक है, 1978, 1986 एंड 2022 में इस बार मिला है। ठीक है, टोटल थ्री टाइटल मिला है। अर्जेंटीना कहाँ का कंट्री है, ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है। ठीक है, सेकेंड पोजीशन किसको मिला, मिला है फ्रांस को, फ्रांस के साथ फाइनल हुआ था। थर्ड पोजीशन हो जाएगा Croatia, fourth position Morocco. Golden ball किसको मिला, तो मिला है लायनल मेसी जो अर्जेंटीना के। गोल्डन बूट किसको मिला है, का, जो कालन एम्बापे को मिला है जो फ्रांस के। ठीक है, नेक्स्ट गोल्डन ग्लव किसको मिला है, तो मिला है एमिलियानो मार्टिनेज को मिला है जो अर्जेंटीना के। Player of the match final में किसको मिला है, लायनल मेसी को मिला है अर्जेंटीना के। एंड यंग प्लेयर अवार्ड किसको मिला है, तो वो मिला है एंजो फर्नांडिस को, जो एंजो फर्नांडिस भी अर्जेंटीना के ही है।
चलिए next question 11 number, who has been awarded Atal Samman, Atal Samman 20 Award 2022 for the excellence in the field of science and research, ठीक है। तो ये भी एग्जाम पूछा जा सकता है, अटल सम्मान अवार्ड कौन से विभाग में दिया जाता है, तो फील्ड हो जाएगा साइंस एंड रिसर्च में दिया जाता है। ओके, किसको मिला है? प्रभु चंद्र को मिला है इस बार का अवार्ड, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर बोल रहा है कि who has been appointed as the new CEO of FSSAI, तो किसको बनाया गया? तो बनाया गया जी कमला वर्धन को बनाया गया है। ओके, तो एफ एस एस आई एक आई का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? Food safety and standard authority of India, establishment fifth of September 2008, headquarter New Delhi and chairman कौन हो जाएगा? राजेश भूषण। ठीक है, all points are important here. Okay, next question 13 number, which IIT institute has been developed an ocean wave energy converter Sindhuja 1 that that can generate electricity from sea waves? तो कौन, कौन सा आईआईटी हो जाएगा? तो हो जाएगा IIT Madras. Next question 14 number, which day is observed every year as the World Soil Day? Very very important, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछे गए वर्ल्ड सॉइल डे के बारे में, ठीक है। तो कौन से तारीख हो जाएगा? फिफ्थ दिसंबर को होता है एंड थीम हो जाएगा soils where food begins. Okay, next question, question number 15, what is the rank of India in the global food security index 2022? तो क्या रैंक आया है इस बार? आया है इस बार रैंक 68। अगर 21 में पूछा जाएगा तो हो जाएगा 71 रैंक था, ठीक है। अच्छा, तो रिलीज कौन करता है इसको? रिलीज करता है London based Economist Impact and first rank हो जाएगा कौन? Finland. Next question, question number 16, which state government has been launch a special scheme, नाम क्या है इसका? Arunoday 2.0 on 16th of December 2022। तो कौन सा हो जाएगा स्टेट? तो हो जाएगा आसाम स्टेट हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये क्या है? This scheme is about to end the poverty and integrate financially disadvantaged families within the state, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 क्या हो जाएगा? IMF has estimated India's growth rate forecast reduced to which percentage for financial year 2023? तो परसेंटेज क्या हो जाएगा? हो जाएगा 6.8 परसेंटेज। तो आईएमएफ का इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हो जाएगा? एस्टेब्लिशमेंट आईएमएफ का हुआ है कब? 27 दिसंबर 1945, हेडक्वार्टर हो जाएगा वाशिंगटन डीसी यूएसए, मेंबर कंट्रीज हो जाएगा 190। फर्स्ट डेप्यूटी एमडी हो जाएगा कौन? गीता गोपीनाथ। चीफ इकोनॉमिस्ट हो जाएगा Pierre Olivier and MD and chairman कौन है? हो जाएगा क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, ठीक है।
Next question, question number 18 क्या हो जाएगा? Which edition of joint army exercise Kazind 2022 was conducted between India and Kazakhstan? क्योंकि काजिंद है तो इंडियन कजाकिस्तान के अंदर होगा। कहाँ पे हुआ है? तो उमरॉय मेघालय में हुआ है 15 से 28 दिसंबर तक, ठीक है। तो कौन सा एडिशन हो जाएगा ये? तो इसका का एडिशन हो जाएगा sixth edition. Next question, question number 19, which countries, sorry, which countries women's hockey team has won the inaugural I H F I H Nations Cup? कहाँ पे हुआ है वो? Held in Valencia, Spain. तो कौन से कंट्री ने जीता है? तो अच्छा, कौन से कंट्री के वोमेन ने जीता है? तो ये जीता है, कौन सा कंट्री हो जाएगा? तो ये हो जाएगा इंडिया, ठीक है। तो इंडिया ने जीता है। अच्छा, नेक्स्ट क्या, इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ है एफ आई एच का? तो हो जाएगा सेवेंथ ऑफ जनवरी 1924। हेडक्वार्टर हो जाएगा लूसेन स्विट्जरलैंड में। प्रेसिडेंट कौन हो जाएगा? मोहम्मद तैयब इकराम हो जाएगा। And motto of F I H क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा fair play friendship forever. Important points है ये सब। Okay, next question 20 number, which state has got the GI tag for the Alibag white onion in agriculture department on December 2022? तो कौन से, तो कौन से स्टेट को मिला है अलीबाग व्हाइट अनियन को? तो अलीबाग कहाँ पे? तो महाराष्ट्र में, तो महाराष्ट्र को ही मिला है अलीबाग व्हाइट अनियन के लिए। Next question 21 number, India's longest kept tunnel was completed by the Indian Railways in which state और यूनियन टेरिटरी? तो क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा ये जम्मू कश्मीर का, ठीक है। एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम में ये पूछेगा जरूर। Okay, next question, question number 22, which country will be hosted 13th edition of the 13th World Trade Organization WTO Ministerial Conference in February 2024? तो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा UAE। ट्वेल्थ कहाँ पे हुआ था मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस 2022? हुआ था जेनेवा स्विट्जरलैंड में। Next question 23 number, who has been elected as the new prime minister of Ireland? Ireland के न्यू प्राइम मिनिस्टर कौन हुए? तो हो जाएगा लियो वरडकर, जो इंडियन ओरिजिन के है। Okay, capital of Ireland Dublin and currency हो जाएगा यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर क्या हो जाएगा? Who has been appointed as the new chairman and CEO of railway board? तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा अनिल कुमार लाहोटी, जो न्यूली अपॉइंटेड हुए। एंड पहले प्रीवियस कौन थे? तो थे बी के त्रिपाठी और विनय कुमार त्रिपाठी पिछले थे। Next question, question number 25, Pushpa Kamal Dahal Prachanda has been appointed as the new prime minister of which country? कौन से कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने? तो बने नेपाल के न्यू प्राइम मिनिस्टर। नेपाल के कैपिटल क्या होगा? काठमांडू एंड करेंसी होगा Nepalese rupee.
Next question, question number 26 क्या हो जाएगा? Losar festival, very important festival है ये एग्जाम के लिए। तो Losar festival 2022 has been celebrated in which state और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया? तो कहाँ पे हो जाएगा? तो हो जाएगा ये लद्दाख यूनियन टेरिटरी में। ये लोसर क्या फेस्टिवल है? ये एक न्यू ईयर फेस्टिवल होता है लद्दाख का, ठीक है। तो लद्दाख का न्यू ईयर फेस्टिवल होता है ये Losar festival. Next question 27 number क्या होगा? One of the renowned footballer Karim Benzema announced his retirement from international football belongs to which country? कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो हो जाएगा फ्रांस के। तो फ्रांस के हुए खेलते थे कौन? Karim Benzema. Next question 28 number, which state has got the GI tag for gamocha which is a symbol of culture and identity of that state? तो कौन सा जगह का हो जाएगा? वेरी फेमस, तो हो जाएगा आसाम का। Next question, question number 29, Suhail Ejaz Khan has been appointed as the new ambassador of India to which country? India कौन से कंट्री के लिए एम्बेसडर चूज किया है? तो ये हो जाएगा सऊदी अरबिया के लिए। Okay, next question 30 number, what is the rank of India in the FIFA World Football Ranking 2022? जो रैंक न्यूली आया है तो इसमें क्या रैंक हो जाएगा इंडिया का? तो हो जाएगा 106। 21 में क्या था? 104। रिलीज कौन करता है इसको? रिलीज कौन करता है? फीफा रिलीज करता है। फर्स्ट रैंक अभी है बल ब्राजील। एस्टेब्लिशमेंट हुआ है twenty first of May to nineteen zero four, headquarter Zurich Switzerland. Member countries हो जाएगा ट्वेंटी टू इलेवन हो जाएगा, ठीक है। And president of FIFA Gianni Infantino and secretary general कौन होएगा? फातिमा समोरा हो जाएगा, ठीक है। टोटल फीफा का इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31। तो क्वेश्चन नंबर 31 हो जाएगा India is observed which day as the Mahaparinirvan Diwas to mark the death anniversary of doctor B R Ambedkar. कौन से दिन हो जाएगा? तो हो जाएगा सिक्स दिसंबर, सिक्स दिसंबर हो जाएगा। तो अच्छा, B R Ambedkar is known as the father of Indian constitution, सबको पता होगा ये। एंड उनका sixty six death anniversary has been observed on six December 2022। Next question 32 number, which team has won the Vijay Hazare trophy 2022? ये क्रिकेट टूर्नामेंट होता है एंड जीता है कौन से टीम ने जीता है? सौराष्ट्र ने जीता है ये Vijay Hazare trophy 2022 cricket tournament. Next question 33 number, who has been appointed as the new chairman of ONGC for 3 years term? तो किसको बनाया गया है? अरुण कुमार सिंह को अपॉइंट किया गया है। ओएनजीसी का फुल फॉर्म क्या है? Oil and natural gas corporation, establish in 14 August 1956, headquarter हो जाएगा न्यू दिल्ली।
Next question 34, who has been awarded first prize in the third Asian India Grassroots Innovation Forum 2022? तो किसको अवार्ड मिला ये? तो मिला है शालिनी कुमारी को ये अवार्ड मिला है। Next question 35 number, which IIT institute has been developed an arti an artificial heart to help the people who suffering from cardiac problem? तो कौन सा हो जाएगा आईआईटी? तो ये आईआईटी कानपुर का काम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आईआईटी का क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। Next question 36 number, who has been appointed as the CEO of 2032 Brisbane Olympic and Paralympic Games Organizing Committee? तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा सिंडी हुक। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट करके जरूर रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा ये। Next question 37 number, who has been crowned the men's ITF World Championship 2020? World Champion 2020 किसको दिया गया? तो हो जाएगा मेन राफेल नडाल हो जाएगा, जो कहाँ के? स्पेन के। ओके, स्पेन के। एंड ईगा स्वातिक हो जाएगा पोलैंड के, जो ओमेन विभाग में उनको मिला है। Next question 38 number, India has successfully test fired Agni 5 intercontinental ballistic missile from Abdul Kalam Island of which state on 15 December 2022? तो ये अबुल जो अब्दुल कलाम आइलैंड है, इनको क्या बोला जाता है? व्हीलर आइलैंड, जो प्रीवियस नाम था उनका। ओके, तो कहाँ से हो जाएगा? तो ये कहाँ पे? तो होगा उड़ीसा स्टेट में है। ओके, अग्नि 5 जो missile developed by DRDO, it's it's surface to surface nuclear capable ballistic missile कैसा है? सरफेस टू सरफेस। एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कहाँ कैसा है? Surface to surface. रेंज क्या हो जाएगा? Over 5000 kilometre. Next question 39 number, who has been appointed as the first black president of Harvard University Cambridge USA? ठीक है, तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा क्लॉडिन गे हो जाएगा। Next question, question number 40, who has won the Miss Mrs World 2022 title hosted by Las Vegas? तो किसको मिला है? तो ये मिला है सरगम कौशल को मिला है, जो इंडिया के, इंपॉर्टेंट है। Next question, question number 41, who has written a book titled The Light We Carry Overcoming in Certain Time? तो लिखा है ये मिचेल ओबामा ने, जो बराक ओबामा के वाइफ है। Next question, question number 42, who has become the first female referee in, in men's FIFA World Cup match in Qatar 2020? तो कौन हो जाएगा? ये स्टेफन फ्रेपर्ट हो जाएगा। कौन, कौन से कंट्री के? तो ये हो जाएगा फ्रांस के। एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कौन से कंट्री से बिलोंग करते वो। Next question 43 number, the twelfth edition of bilateral army exercise, नाम क्या है इसका? Agni Warrior 2022 was conducted between India and which country in Maharashtra? तो कौन से कंट्री हो जाएगा इंडिया के साथ? तो हो जाएगा Singapore.
Next question 44 number, the 23rd edition of the Hornbill Festival 2022 is celebrated in which state of India in December 2022? तो हॉर्नबिल फेस्टिवल ये 23rd edition है, ठीक है, एंड दिसंबर में ये होता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। तो कहाँ का फेस्टिवल है? ये नागालैंड का फेस्टिवल है एंड बहुत ही फेमस फेस्टिवल है ये, ठीक है। तो ये क्या है? Is called the festivals of festival and motto क्या है जो हॉर्नबिल का? तो ये हो जाएगा to revive, protect, sustain and promote the richness of Naga heritage and traditions. Next question 45 number क्या हो जाएगा? Who has been appointed as a chairperson of the National Commission for Backward Classes NCBC का किसको किया गया? तो हो जाएगा हंसराज गंगाराम आहिर को अपॉइंट किया गया है। Next question, question number 46, the seventh edition of joint naval exercise, the special force exercise, नाम क्या इसका? Sangam 2022 was conducted between India and which country in Goa? तो इंडिया के साथ कौन सा कंट्री हो जाएगा? तो हो जाएगा US। Next question, question number 47, who has been appointed as the new MD and CEO of the Equitas Small Finance Bank? तो किसको अपॉइंट किया गया MD CEO? तो हो जाएगा PN Vasudevan. Next question 48 number, who has been appointed as a chairperson of the New Delhi International Arbitration Center NDIAC? तो किसको अपॉइंट किया गया? तो होगा हेमंत गुप्ता को अपॉइंट किया गया as a chairperson. Next question 49 number, which day is observed as the every year as the Human Rights Day? Very important, Human Rights Day पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा टेंथ ऑफ दिसंबर हो जाएगा। इसका थीम क्या होगा? इस बार थीम होगा dignity, freedom and justice for all. Next question 50 number, who has been named as the Times Magazine Person of the Year Award 2022? तो किसको दिया गया? तो ये दिया गया व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को दिया गया, जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं। Next question 51 number, who has won the Rabindranath Tagore Literary Award 2022? किसको मिला अवार्ड? इंपॉर्टेंट अवार्ड है ये। तो ये मिला है किसको? तो सुदीप सेन को मिला है एंड ऑल्सो शोभाना कुमार को मिला। ये दोनों को ये अवार्ड मिला है Rabindranath Tagore literary award 2022। Next question 52 number question क्या बोल रहा है? Who has been appointed as the chairman of the Atomic Energy Regulatory Board AERB? तो किसको अपॉइंट किया गया AERB के द्वारा? तो हो जाएगा दिनेश कुमार शुक्ला को अपॉइंट किया गया है as a chairperson. Okay, establishment हो जाएगा 15 नवंबर 1983, 15 नवंबर 1983 एंड हेडक्वार्टर हो जाएगा मुंबई शहर में। Next question 53 number, the third edition of Joint Expeditionary Force JEF Summit 2022 was hosted by which country on 19 December 2020? तो कौन से कंट्री हो जाएगा? तो हो जाएगा ये लतविया। ओके, एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ इसका?
तो ये हो जाएगा JEF का एस्टेब्लिशमेंट 2005 में हुआ है एंड मेंबर कंट्रीज हो जाएगा 10 मेंबर कंट्रीज कौन कौन होगा? UK, Denmark, Estonia, Norway, Netherlands, Finland, Sweden, Latvia, Lithuania and Iceland. ये 10 कंट्रीज हो जाएगा member countries. Next question 54 number, which bank has been launched its flagship business program MSME Prerna in Rajasthan? तो कौन सा बैंक हो जाएगा? तो हो जाएगा Indian Bank. Next question 55 number, India's first infant infantry museum has been inaugurate inaugurated in which city? तो कौन सी सिटी हो जाएगा? तो हो जाएगा Indore city, Madhya Pradesh state. Next question 56 number, the chief minister of which state has been started the drink for tap facility in facility in 19 cities of that state? तो कौन सा स्टेट हो जाएगा? तो हो जाएगा उड़ीसा स्टेट का सीएम कौन है? नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हो जाएगा? India won the India won the 19th International Junior Science Olympiad 2022 by winning 6 gold medals held in which place? कहाँ पे हुआ ये? बोगोटा, कोलंबिया में ये ऑर्गेनाइज हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 क्या हो जाएगा? Finance Minister Nirmala Sitharaman has been chaired 48 GST Council meeting in which city? तो हो जाएगा ये न्यू दिल्ली में। Next question 59 number, which of the following industries has won the IEI मतलब Institution of Engineers India Industry Excellence Award 2022 in Chennai? तो किसको मिला है? तो मिला है NMDC को ये मिला है। तो NMDC क्या है? तो हो जाएगा National Mineral Development Corporation, headquarter हो जाएगा हैदराबाद एंड एस्टेब्लिशमेंट डेट कब हो जाएगा? 15 नवंबर 1958 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 क्या हो जाएगा? United Nations member state have been removed और have removed which country from UN Women's Right Group on 15 December 2022? तो कौन सा कंट्री हो जाएगा? तो हो जाएगा ईरान को रिमूव कर दिया गया है यूएन के द्वारा। Next question, question number 61, which states or union territory got their first ever GI tag for Rakhshi Karpo apricot? तो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा ये लद्दाख का, ये लद्दाख का पहला पहला जीआई टैग है। ठीक है, एंड ये यूनियन टेरिटरी है। Next question 68 number, for the first time which Bollywood actor has been unveiled the FIFA World Cup 2022 trophy in Qatar during the final match 18th of December 2022? तो कौन हो जाएगा? दीपिका पादुकोण हो जाएगा।
Next question, question number 63, the 26 National Youth Festival will be celebrated in which state of India? कौन से स्टेट में सेलिब्रेट होगा ये? तो हो जाएगा ये कर्नाटका में। Next question, question number 64, who has been selected as the PETA India's Person of the Year 2022? किसको सिलेक्ट किया गया? तो हो जाएगा सोनाक्षी सिन्हा को सिलेक्ट किया गया as a PETA India's Person of the Year award 2022। Next question 65, who has been appointed as the new MD CEO of SBI Funds Management Limited? ठीक है, SBI FML, तो कौन हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा शमशीर सिंह को अपॉइंट किया गया है। Next question, question number 66, the seventh edition of the India Water Impact Summit 2022, 2022 has organized in which city? कौन सा सिटी हो जाएगा? तो हो जाएगा न्यू दिल्ली में। थीम क्या है? Restoration and conservation of small rivers in a large basin. Next question 67 number, the 10th North East Festival has started in which city of India? कौन से सिटी में स्टार्ट किया होगा? तो ये हो जाएगा न्यू दिल्ली में। Next question 68 number, which team has won the ninth session of Vivo Pro Kabaddi League 2022? तो हो जाएगा जयपुर पिंक पंथर्स, जो Vivo Pro Kabaddi League 2022 ninth season जीता है। Next question, Sitiveni Rabuka has become the new prime minister of which country? कौन से कंट्री के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने? फिजी के। फिजी का कैपिटल क्या है? सुवा। ठीक है, उनका कैपिटल होगा Suva. Next question 70 number, who has written a book titled The Chipko Movement, a People's Movement that won the Kamala Devi Chattopadhyay NIA Book Prize 2022? Important है एग्जाम के लिए, एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर पूछेगा। तो किसका बुक हो जाएगा ये? तो हो जाएगा शेखर पाठक का ये बुक है। Next question 71 number, which international airport has been started operation the country's largest business jet terminal? तो हो जाएगा ये कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कहाँ पे? केरला में। ठीक है, केरला में हो जाएगा। Next question 72 number, PM Narendra Modi has been inaugurated Mopa International Airport in which state of India? कौन से स्टेट में? तो हो जाएगा ये मोनपा गोवा स्टेट में। The airport has named after the Goa chief minister Manohar Parrikar. Next question 73 number, the 9th World Ayurveda Congress and Arogya Expo 2022 was organized in which state of India from 8 to 11 December 2022? तो कौन सा हो जाएगा? तो ये भी हो जाएगा आंसर गोवा। थीम क्या होगा? Ayurveda for one health. Ayurveda for one health इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 74 नंबर, Sukhvinder Singh Sukhu took oath as a new CM और chief minister of which state. कौन से जगह का हो जाए, कौन से? तो हिमाचल प्रदेश स्टेट का चीफ मिनिस्टर बने। Next question, question number 75, who has been appointed as the chairman of the National Statistical Commission NSC? तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा राजीव लक्ष्मण करंदीकर। एस्टैब्लिशमेंट कब हो जाएगा एनएससी का? तो हो जाएगा ये फर्स्ट ऑफ जून 2005, हेडक्वार्टर हो जाएगा न्यू दिल्ली में। Next question, question number 76, World Bank has been upgraded India GDP growth rate to which percentage? तो ये कौन सा हो जाएगा परसेंटेज? तो परसेंटेज हो जाएगा 6.9। ठीक है, तो इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हो जाएगा? तो वर्ल्ड बैंक का जुलाई 1944, headquarter Washington DC USA, member countries 189, MD CFO हो जाएगा अंशुला कांतन, प्रेसिडेंट हो जाएगा David Malpass. Next question, question number 77, what is the rank of India in India's Finance Minister Nirmala Sitharaman in the Forbes annual list of the world 100 most powerful women in 2022? Rank हो जाएगा 36। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एंड ssc के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ssc एग्जाम में ऐसे तरह के क्वेश्चन पूछता है, कौन कौन से स्पॉट में, कौन से पोजीशन में। ठीक है, next question, question number 78, what is the rank of India in the ICAO Global Aviation Safety Award 2022? तो कौन सा हो जाएगा रैंक? 48 रैंक हो जाएगा। रिलीज कौन करता है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, मतलब ICAO ही रिलीज करता है इसको। Next question, question number 79, the FAO has been organized an opening ceremony of International Year of Millets 2023 in which city? तो कौन से सिटी में? तो हो जाएगा रोम, इटली में। ओके, तो इस बार तो अच्छा FAO का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा food and agriculture organisation. Millets का क्या है? मिलेट हो जाएगा एक टाइप का खरीफ क्रॉप से। Next question 80 number, which bank has won the bankers Bankers Bank of the Year Award 2022 of for India segment at the Global Banking Summit held in London? तो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा ये कनाडा बैंक। कनाडा बैंक का एस्टेब्लिशमेंट कब हो जाएगा? तो हो जाएगा first of July 1906, headquarter Bengaluru and जो सीईओ होगा तो वो कौन हो जाएगा? एलवी प्रभाकर सीईओ हो जाएगा। Next question, question number 81 क्या बोल रहा है? Which team has crowned as a champions for the fourth Tennis Premier League TPL 2022 tournament? तो क्या हो जाएगा? तो हैदराबाद स्ट्राइकर्स इसका आंसर हो जाएगा। Next question 82 number, who has been appointed as the MD of the National Dairy Development Board? ठीक है, जिसका नाम क्या है? National Dairy Development Board NDDB, तो हो जाएगा मिनीश सी शाह।
ठीक है, तो इसका foundation founded by the Verghese Kurien, establishment 1965 and headquarter हो जाएगा Anand, Gujarat state. Next question 83 number क्या बोल रहा है, which state और union territory has been awarded first prize, क्या है first prize in the category of Ayushman Bharat health account ID generation. Important है, कौन सा हो जाएगा, किसको फर्स्ट प्राइज मिला है, तो मिला है Jammu and Kashmir union territory को मिला है first prize. Next question 84 number, who has won the BWF World Tour Final 2022 in badminton by beating the world champion Viktor Axelsen? Viktor Axelsen कौन से कौन से कंट्री के, तो हो जाएगा डेनमार्क के। तो कौन हो जाएगा यहाँ पे आंसर, आंसर हो जाएगा एस एच एस प्रणय इसका आंसर हो जाएगा। Next question 85 number, who has been elected as the first female president of the Table Tennis Federation of India? तो कौन हो जाएगा, तो हो जाएगा मेघना मेघना अहलत। ठीक है, मेघना अहलत हो जाएगा। एंड जो हेडक्वार्टर कहाँ पे हो जाएगा, तो हो जाएगा न्यू दिल्ली। एस्टेब्लिशमेंट हो जाएगा 1926, सेक्रेटरी हो जाएगा अरुण कुमार बनर्जी और member country state member state हो जाएगा कितना, 32 मेंबर स्टेट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86 क्या हो जाएगा, Dina Boluarte has become the first female president of which country? कौन से कंट्री के न्यू फीमेल प्रेसिडेंट बने जो फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट, तो हो जाएगा पेरू का। तो पेरू ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, कैपिटल होगा पेरू का लीमा एंड करेंसी हो जाएगा soul. Next question 87 number, who has been honored with the who has been honored with the Presidential Lifetime Achievement PLA Award 2022? तो कौन हो जाएगा, तो हो जाएगा कृष्णा कृष्णा वावी लाला जो न्यू जो जिनको ऑनर दिया गया किसका, PLA award 2022। Next question, question number 88, Which state government has made partnership with Tech Eagle startup to, to unveil Asia's first drone delivery hub and network? तो कौन सा हो जाएगा, तो हो जाएगा ये Meghalaya state. Next question 89 number, who has been appointed as the first vice president chief operating officer at the Federal Reserve Bank of New York? तो कौन हो जाएगा, तो हो जाएगा सुष्मिता शुक्ला जो इंडियन ओरिजिन है। नेक्स्ट क्या हो जाए क्वेश्चन नंबर 90, which state CM मतलब chief minister has launched the sanitation workers development scheme and also a mobile app, जिसका नाम क्या है, साहस। तो हो जाएगा ये तमिलनाडु स्टेट। ओके, इंपॉर्टेंट है ये।
ओके, तो सुहास क्या है? ये sanitation workers health welfare and safety हो जाएगा। एंड तमिलनाडु के सीएम कौन हो जाएगा? M K Stalin. 91 number question क्या है? Bhupendra Patel has taken oath as a new chief minister of which state? कौन से जगह का हो जाएगा? स्टेट का तो हो जाएगा गुजरात के new CM. Next question 92, which states Modhera Sun Temple, ठीक है, which states Modhera Sun Temple has been added to the tentative list of UNESCO World Heritage Site? तो हो जाएगा मोधेरा कहाँ पे? ये गुजरात का है, ठीक है, तो हो जाएगा आंसर भी गुजरात का। नेक्स्ट क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 93। अच्छा, Mette Frederiksen has been re-elected as a prime minister of which country? तो कौन से जगह का न्यू जो री इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बने तो हो जाएगा ये डेनमार्क के। डेनमार्क का कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन एंड करेंसी हो जाएगा डेनिश क्रोन। नेक्स्ट क्या होगा 94 number, which country has passed a tobacco law to ban smoking for the next generation and aiming to smoke free country by 2025? तो कौन हो जाएगा? तो हो जाएगा New Zealand. Next question 95 number, which team has won the third T20 blind cricket world cup? ठीक है, तो किसने जीता है? तो जीता है इंडिया ने, जो थर्ड कंसेक्यूटिव टाइम जीता है। Okay, host by India, India won by third consecutive times and fourth जो होने वाला है को कहाँ पे होगा? पाकिस्तान में होने वाला है। Next question, Vijay Diwas is celebrated every year on which day to honour the victory of Indian armed forces over Pakistan in 1971 war? तो कहाँ पे हो जाएगा? तो ये हो जाएगा 16 दिसंबर को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है ये question. Next question 97 number, which country has become the new member of the United Nations Peace Building Commission? तो कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा नेपाल। ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या होगा question number 98, the 36th Asian Wrestling Championship 2023 will be hosted by which city? कौन से कौन से सिटी इसको होस्ट करने वाला है? तो हो जाएगा New Delhi. Okay, next question 99 number, which day is observed every year as the International Anti Corruption Day? कौन से डे को ऑब्जर्व किया जाता है? तो होगा नाइन्थ ऑफ दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार का थीम क्या है 2022 का? UNCAC at 20, uniting the world against corruption. Next question 100 number question क्या है? Which state government has been declared their sheep farm as the first carbon neutral farm in the country? तो कौन सी जगह का हो जाएगा? तो ये हो जाएगा केरला स्टेट का। Next question, question number 101, Which IIT institute has won the Wharton QS Reimagine Education Award 2022? तो किसको, कौन से आईआईटी हो जाएगा? तो हो जाएगा ये आईआईटी मद्रास को मिला है। एंड इंपॉर्टेंट क्यों है ये? क्योंकि this award is also known as the Oscar of education. तो इंपॉर्टेंट तो जरूर होगा ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्या हो जाएगा? Question number 102, who has been appointed as the acting Central Vigilance Commissioner of India? तो कौन बने? तो हो जाएगा प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को एक्टिंग सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बनाया गया, ठीक है। पिछले कौन थे? सुरेश एन पटेल, जो, जो सेंट्रल सीवीसी इंडिया के थे। नेक्स्ट क्या हो, अच्छा इसका एस्टैब्लिशमेंट हो जाएगा फरवरी 1964 एंड लास्ट कौन थे? Suresh N Patel. Next question 103, who has written a book titled Forks in the Road by Days at RBI and Beyond? तो कौन हो जाएगा ये? तो ये किसका हो जाएगा? तो हो जाएगा सी रंगराजन का ये बुक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 104 क्या है? Who has been appointed as a new engineer in chief? New engineer in chief कौन हो जाएगा? New engineer in chief of Indian Army तो हो जाएगा ये लेफ्टिनेंट जनरल अरविंद वालिया हो जाएगा answer. Okay, next question, question number 5 and the last question of this session. तो क्या है? The legendary footballer and the only, uh, uh, only player to win the 3 World Cup titles, ठीक है, और 3 World Cup for 3 times, Pele pass away at the age of 82, played for which country? ठीक है, कौन से कंट्री के लिए खेलता था? होगा ब्राजील के लिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पेले का क्वेश्चन एग्जाम में पूछेगा जरूर। तो ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर जो 105, ठीक है, 105, 100 प्लस जो क्वेश्चन दिए, जो सिलेक्टेड क्वेश्चन है दिसंबर का, नहीं, अगर पूछा जाएगा दिसंबर का क्वेश्चन तो इसी से पूछा जाएगा। ओके, जो इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए वही क्वेश्चन दिए, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दिए, तो 100 इस क्वेश्चन को जरूर देख लेना अच्छे से। अगर अच्छा लगा सेशन को एक लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना, चाहे नए हो तो क्या करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर कर देना, ठीक है। और लास्ट में क्या कर देना, एक कमेंट कर देना अगर अच्छा लगे तो, वीडियो को अगर हेल्पफुल लगे तो एक कमेंट ज़रूर करके बोलना, ठीक है। एंड लास्ट ऑल आपको लोगों का क्या क्या वीडियो चाहिए वो भी कमेंट डाल, डाल सकते हो आप लोग का। नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर होगा।